आप सोच रहे होगे एक कटोरी दाल और एक कटोरी चावल से मैं क्या करने वाली हूँ? ये बच्चवे दाल चावल हैं? नहीं-nहीं मैं भाने नहीं वाली हूँ मैं इनसे कुछ लँज परिपेर करने वाली हूँ आप अगर जानना चाहते हैं तो मेरी वीडियो को लास तक देखें तो चली तयार करते हैं सबसे पहले तो हम दाल को साइट में रख देंगे और एक कटोरी चावल के साथ हम लेंगे वन थर्ड कटोरी सूजी और हम सूजी को मिक्सी में डाल कर इसको महीन पीस लेंगे आप कोई सी भी सूजी ले सकते हैं मोटी या पतली क्योंकि हमें इसे पीस ना है यह देखें मैंने इसे पीस लिया है इसके अंदर ही हम चावल डाल देंगे और इसे भी पीस लेंगे और ये देखे ये पीस कर एक पेस सा तयार हो गया है अब हम इसमें डालेंगे आधी कटोरी धाई और आधी कटोरी पानी और इसे भी हम अच्छे से पीस लेंगे और एक पेस तयार कर लेंगे यह देखिए मैंने एक paste तयार कर लिया, इसमें आदे की डोरी पानी और डाला मैंने, और एक महींसा paste तयार कर लिया. अब हमें कडाई लिएंगे, उसमें डालेंगे हम तेल, थोड़ी सी राय, प्याज, और इसे हम भूल लेंगे. या आप कड़ी पता हो तो आप कड़ी पता भी इस पे जरूर डालें, मेरे पास कतम था तो मैंने नहीं डाला, प्याज हमारे हलके से गोल्डन हो गए हैं, अब इसके अंदर मैंने डाल दिया टमाटर और नमक, नमक डालने से टमाटर जल्दी गल जाती हैं, या आप मेरी हर वीडियो में सुनते ही होगे, इसलिए आप हमेशा टमाटर जालते ही नमक डालें, इसमे दी हल्दी, लाल मिर्च, गरम मसाला और कश्मीरी लाल मिर्च, और एक चमач, सामबर मसाला, जी है सामबर मसाला, हम दाल से बना रहे हैं सामबर, और इसे हम थोड़ी दिर भूनले ल मैंने बिना सबजियों के बनाया है, आप चाहें तो इसमें सबजियों का यूज भी कर सकते हैं, सोडा, वन फोर्ट टीस्पून हम इसमें सोडा डालेंगे, आपके वाद सोडा ना हो तो अब बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हैं, वो हम हाफ टीस्पून डालेंगे, उसमें थोड़ा सा उपर से पानी डालके, इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया और यह हमारा बैडर ते चिपकेगा नहीं, इस पर हम अच्छे से तेल लगा लेंगे और फिर हम डालेंगे इसके उपर पानी की छीटे और इसे पोच ले इससे दवब तैयार होजएगा और हमारा बैटर इस पर झाल के रूषर हम इस तरह से फैला देंगे यह देखमी इस तरह से फिलाने अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दो और मेरी वीडियो को लाइक एंड शेर करो और प्लीज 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 सब्सक्राइब बटन दबाना ना भूले आपको बच्यों दाल और चावल की ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जुरूर बताएं मैं आपके कमेंट का वेट करूँगी